इस वीडियो में हम टेस्ट करने वाले रेस के एनर्जी ड्रिंक को, जो जीरो शुगर ड्रिंक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो बाजा लाइम जो इसका फ्लेवर है, तो लाइम फ्लेवर जो ये ड्रिंक आपको देखने मिलेगी, हाइड्रेटिंग इलेक्ट्रोलाइट्स। यहाँ पे आप देख सकते हो फॉर अडल्ट्स ओनली है, contains natural and artificial flavours. इसके अंदर नेट कंटेंट है 250 ml, vegetarian product है। प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पे आपको जो इसकी प्राइसिंग देखने मिलेगी जो है वन ट्वेंटी रुपीज़, तो थोड़ा एक्सपेंसिव साइड पे जो है ये एनर्जी ड्रिंक थोड़ी जाती है। इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो यहाँ पे इसके सारे इंग्रेडिएंट्स आपको देखने मिलेंगे। बेसिकली जो है कार्बोनेटेड वाटर 97% है और 3% में ये सारे रिमेनिंग इंग्रेडिएंट्स है। बेसिकली इसमें कैफीन और जो है जो आर्टिफिशियल शुगर होती है वो सारी इन्होंने इसमें जो है ऐड की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नॉन कैलोरिक शुगर आप उसे कह सकते हो। तो यहाँ पे इसके सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। फिर जो है यहाँ पे इसके सारे न्यूट्रिशन फैक्ट्स है जो है एज पर कैन, मतलब ये पूरा 250 ml का कैन आप पूरा कंज्यूम करोगे तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स जो आपको इसमें से मिलने वाले हैं। फिर जो बात करते हैं manufacturing date and best four की, तो यहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है, यहाँ पे इसकी बेस्ट फोर है। तो शेल्फ लाइफ है around two years from date of manufacturing. Cool and dry place में रखना है, रेफ्रिजरेटर में रखना है, अवॉइड फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट, जैसे कि यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने मिल रही है। फिर जो है बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरर की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैन्युफैक्चर्ड बाय पटेल बेवरेजेस। तो इसकी जो है वडोदरा गुजरात में मैन्युफैक्चरिंग हुई है, मैन्युफैक्चरर का लाइसेंस नंबर है। और यहाँ पे आप देख सकते हो marketed and distributed by 360 degree supply chain management private limited. इनका ऑफिस है विक्रोली वेस्ट मुंबई महाराष्ट्र इंडिया में, इनका लाइसेंस नंबर है। क्वेश्चन क्वेरीज होंगी तो आपको जो है इस नंबर पे, इस मेल आईडी पे, और ये मार्केटेड एंड डिस्ट्रीब्यूटेड बाय जो 360 डिग्री सप्लाई चेन, इन्हें कॉन्टैक्ट करना है। प्रोडक्ट फ्रॉम यूएसए इन्होंने इसलिए लिखा है क्योंकि जो कॉन्सेंट्रेट एंड ब्लेंड सोर्स है वो यूएस, यूएस का है या फिर यूएस से, जैसे कि ये बता रहे हैं। लेकिन क्या ब्लेंड में कौन से इंग्रेडिएंट्स इसमें से और क्या है वो यहाँ पे स्पेसिफाई किया नहीं है, तो इसके बारे में श्योर नहीं है। और साथ ही में जो है ये रेप, जो ये रेज है is a trademark of Repp Sports inclusive, जो यूएस का ब्रांड है, जैसे कि यहाँ पे ये बता रहे। लेकिन इसकी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह सारी डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह इंडिया में ही होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आ, कुछ वार्निंग वगैरह भी है, not for medicinal use, contains caffeine, और यहाँ पे बताया not recommended for children and pregnant and lactating mothers, this product is not to be use as a substitute for a varied diet, keep out of reach children, not consume more than two can. तो जो कैफिनेटेड बेवरेज या एनर्जी ड्रिंक को जो ये होती है हमारी वार्निंग होती है, सेम वार्निंग यहाँ पे, तो मैं कहूँगा एक तरह से जो एक कैफिनेटेड बेवरेज है, हाईली हाई कैफिनेटेड बेवरेज। तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि perform with Raze the ultimate energy drink वगैरह ये सारी चीज़ें बताई, जो सारे एनर्जी ड्रिंक्स जो है आपको बताती है, क्लेम करती है, लेकिन not more than two cans per day इन्होंने बताया है। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा एक can he more than enough है, वो भी बहुत ओकेशनली। कोई भी एनर्जी ड्रिंक को आपको एकदम कम से कम पीना है, मतलब वंस इन अ मंथ, ऐसी अगर आपको कुछ फन वगैरह करना है वगैरह, या फिर कुछ अलग टेस्ट वगैरह चाहिए, ड्रिंक वगैरह पीनी है दूसरी कुछ तरह की, तो आप ऐसे ट्राई कर सकते हो। अदरवाइज सारी एनर्जी ड्रिंक जो है बेसिकली सेम होती है, बस कुछ अलग तरह की पैकिंग होती है, थीम होती है, कैन अलग तरह का होता है और एक आध फ्लेवर वगैरह होता है। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने मिलती है। तो चलिए अब इसे ओपन कर लेते हैं और टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं ये लाइम फ्लेवर की टेस्ट कैसी है इस एनर्जी ड्रिंक की। और यहाँ पे जो है हमने ज़्यादा जो है कैन को शेक कर लिया था। तो यहाँ पे कलर वगैरह एटलीस्ट कुछ ऐड नहीं है। जैसे पॉपुलर एनर्जी ड्रिंक आते हैं उनमें जो है कलर वगैरह ऐड होता है, लेकिन वैसे यहाँ पे जो है कुछ देखने नहीं मिल रहा है। आ, कलर तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो लाइम फ्लेवर इन्होंने बताया, वैसे जो है लाइम की यहाँ पे जो है स्मेल मुझे आ रही है। तो आपको टेस्ट करके बताता हूँ कि एग्जैक्टली इसकी टेस्ट कैसी है। तो टेस्ट जो है एकदम एनर्जी ड्रिंक वाली है, एक्सेप्ट कि ये थोड़ा सा जो है आपको लाइमी फ्लेवर जो इसमें अच्छा खासा थोड़ा जो है ऐड किया हुआ है। लेकिन जो एक टेस्ट होती है, for example Sting energy drink हो गई, उसकी जो टेस्ट है वो आपको सेम इसकी तरह ही लगने वाली है या फिर इसकी टेस्ट उसकी तरह लगेगी। तो सारे एनर्जी ड्रिंक की टेस्ट बहुत सिमिलर, इवन रेडबुल जो है उसकी भी टेस्ट सिमिलर है। तो एक जो एक क्लासिक टेस्ट होती है, बेसिक जो टेस्ट होती है वो जो है सारे एनर्जी ड्रिंक की सेम होती है, बस वहाँ पे कलर और कुछ एडेड जो आर्टिफिशियल फ्लेवर ऐड होते हैं। बस यहाँ पे कलर ऐड नहीं है, बस आर्टिफिशियल फ्लेवर के साथ आपको एनर्जी ड्रिंक देखने मिलती है। अब ये स्पोर्ट्स में कितना हेल्प करती है मैंने ट्राई नहीं किया हुआ है, अगर आपको पता हो तो आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हो, लेकिन अगेन आपको ओकेशनली ट्राई करना है और ज़्यादा इसे कंज्यूम नहीं करना है। इसे नहीं, कोई भी एनर्जी ड्रिंक को ज़्यादा मात्रा में कंज्यूम नहीं करना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।